नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ तहरी की रेसिपी। तहरी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन एक बार आप मेरे तरीके से तहरी बना करके ज़रूर ट्राई करें। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर हमने कुछ हरी सब्जियाँ ले ली हैं और साथ में हमने कुछ मसाले लिए हैं। तो आपके पास जो भी हरी सब्जियाँ हो उससे आप डाल करके तहरी बना सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे हम प्रेशर कुकर में बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर प्रेशर कुकर हमारा गर्म हो चुका है। तो इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच के लगभग घी। आप घी की जगह कुकिंग ऑयल यूज कर सकते हैं। और जब घी गर्म हो जाएगा तो इसमें ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच जीरा और साथ में ऐड करेंगे कुछ खड़े गरम मसाले। इसमें हमने चार लौंग, एक बड़ी इलायची, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा लिया है। और इसके बाद इसमें ऐड कर देंगे एक इंच ग्रेट किया हुआ अदरक, तीन लंबाई में कट की हुई हरी मिर्च। आप इस समय दो तेज़पत्ता और थोड़ी सी हींग भी ऐड कर दें, मैं भूल गई थी इसलिए हमने बाद में इसमें ऐड कर दिया था। और इसमें अब हम ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ का कट किया हुआ प्याज और इसके कलर चेंज होने तक हम इसे फ्राई करेंगे। और जब प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो उस स्टेज पे हमने यहाँ पर ऐड किया है गोभी और ब्रोकली। इसमें एक एक करके सारी सब्जियाँ ऐड करते जाएंगे। इसे एक से दो मिनट के लिए फ्राई करने के बाद बाकी के बचे हुए सब्जी भी हम एक एक करके ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक आलू और एक गाजर को कट करके ऐड किया है। आप सारी सब्जियों को थोड़े बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करें जिससे कि तहरी में ये सब्जियां अच्छे से दिख सकें। यहाँ पर हमने सारी सब्जियों को अच्छे से फ्राई कर लिया है। तो इसके बाद इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक, थोड़ी सी हल्दी पाउडर। यहाँ पर आप हल्दी पाउडर की क्वांटिटी थोड़ा बढ़ा सकते हैं, लेकिन हमने थोड़ा कम ही रखा है। और इसके बाद यहाँ पर हमने ऐड किया एक बड़ा चम्मच बिरयानी मसाला। इस मसाले से आपकी तहरी में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। आप चाहें तो बिना बिरयानी मसाले के भी तहरी को बना सकते हैं। आप उसमें जो नॉर्मल मसाले हैं, जीरा पाउडर, मिर्ची पाउडर, इन सभी को ऐड करके बना सकते हैं। यहाँ पर हमने सारे मसालों को भूनने के बाद ऐड कर दिया है एक छोटे साइज़ का बारीक कट किया हुआ टमाटर और साथ में थोड़े से हरे मटर, और इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे।
और जब सारी सब्जियाँ हमारी अच्छे से फ्राई हो जाएगी तो उस स्टेज पे हम ऐड करेंगे एक कप बासमती चावल। इसे तीन चार बार साफ़ पानी से धो करके इसमें ऐड कर देंगे। इसे सोक करने की ज़रूरत नहीं है। और चावल को ऐड करने के बाद सारी सब्जियों के साथ दो मिनट के लिए इसे भी हम भून लेंगे। हमने चावल को भी दो मिनट भून लिया है। तो इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। तो जिस कटोरी से हमने चावल लिया था उसका डबल हमें पानी ऐड करना। आप जितना चावल लें, एक कप चावल है तो आप दो कप पानी इसमें ऐड करें। यानी कि जितना चावल हम लेंगे उसका डबल पानी हमें ऐड करना है। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद हम ऐड करेंगे थोड़ा सा हरा धनिया, बिल्कुल फ्रेश हरा धनिया बारीक कट करके आप इसमें ऐड कर दें। आप चाहें तो यहाँ पर गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने खड़े गरम मसाले ऐड किए हैं तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए हमने गरम मसाला ऐड नहीं किया है। और अब इसका ढक्कन बंद करके हम एक प्रेशर आने तक हाई फ्लेम पे पका लेंगे। एक प्रेशर आने के बाद इसका आधा प्रेशर जो है हम निकाल देंगे और आधा प्रेशर निकालने के बाद इसे अपने आप ठंडा होने देंगे। यहाँ पर हमने आधा प्रेशर निकाल दिया था और उसके बाद जब कुकर हमारा ठंडा हो जाएगा तो यहाँ हम इसका ढक्कन हटा करके देख लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारी तहरी बिल्कुल परफेक्ट बनी है। तो आप एक बार इस तरीके से तहरी बना करके ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत ही पसंद आएगी। खासकर बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है। आप इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, लंच में भी खा सकते हैं और डिनर में भी खा सकते हैं। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताना ना भूलें। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।